हमने एक बार एक व्यक्ति से पूछा क्या कागज में आग है उन्होंने तुरंट उतर दिया ये भी कोई सवाल है जनाब बिल्कुल नहीं हमने कहा अगर कागज में आग नहीं होती तो माचिस की पीली से दी हुई छोटी सी आग से कागज के बीतर से इतनी बड़ी आग कैसे निकलती है हर वस्तु में आग छिपी होती है माचिस की पीली उस छिपी आग को देहकाती है एक बार एक बच्चा स्कूल से लौट कर आया और उसने पनी मा को टीचर नदी हुई एक चिथी दी जब माने चिथी पढ़ ली तब बच बहुत ज़्यादा बुद्धिमान है हमारे पास ऐसा कोई टीचर नहीं जो इतने प्रतिभावान बच्चे को पढ़ा पाए बैतर होगा कि आप इसके प्रशिक्षन की व्यवस्ता कही और करें बरसो बाद जब मा का देहान्त हो गया ये बच्चा जो अब एक बहुत मशू गुबल की डॉवर में उन्हें सालो पुरानी वो चित्थी मिली जैसे वो इस चित्थी को पढ़ रहे थे उनकी आखों से आसू पहने लिए चित्थी में लिखा था मैडम आपका बेटा एक नंबर का बुद्धू है हम इसे सिखाकर तंग आ चुके है हम इसे स्कूल से नि आखों से बैते आसूं को पोचते हुए वैज्ञानिक माहुदय ने चित्थी के नीचे लिखा जी हाँ थॉमस एडिसन एक बुद्धू बच्चा था जिसे उसके मा के विश्वास और समर्थन ने इतना बड़ा वैज्ञानिक बनाया देवी और सज्जनों हर व्यक्ति में किसी विशेश योग्यता हुनर की आख छिपी हुई है यदि विश्वास करने वाली कोई व्यक्ति माचिस की वो तीली मिल जाए न तो भीतर की आख बाहर निकलती है और विश्व कल्यान होता है धूंडिये किसी ऐसे व्यक्ति को जो आप में विश्वास करे या बनिये वो माचिस की तीली जो किसी के भीतर छिपी उस आग को देखाए